नमस्कार दोस्तों स्वागत है अपसे विका डिलिसियस के अंद्रिंग कुज रेस्पी चैनल में दोस्तों आज हम बनाएंगे दिवाली एस्पेसल राजभोग तो राजभोग बनाने के लिए हमने दो लिटर टोन दूद ले लिया है पैकेट वाला दूद है इसको कट करके क दोस्तों कभी भी छेना का कवी मिठाई बनाते हैं ना में मलाई नहीं परनी चाहिए मलाई परने से छेना टाइट हो जाता है इसलिए एक वाल आने के लिए कर्ची को ऐसे चलाते-चलाते ही दूद को उबालना है ताकि कराही के तले में दूद चिपके नहीं और इसका यह देखिए इस तरह से चलाते चलाते में दूद्ध को उबालना है यह दोस्तों दूद्ध में एक उबाल आ गया है गैस का फ्लेम ओफ कर देते हैं फिर भी इसको ऐसे कर्शी से चलाते रहेंगे ताकि इसमें मलाई नजमें इसको थोरा सा मतलब दो चार मिनट रंडा कड़के फिर इसको फारेंगे तो फारने के लिए आज में निम्भू का यूजी नहीं करूंगी विनिगर से फारूंगी तो विनिगर यह दो लिटर दूद के लिए दो चमच विनिगर इसमें 4 चमच पानी मिक्स कर लेंगे एक अब इसको अच्छे से मिक्स करके दूद थोरा से ठंडा हो जाता है 2-4 मिनिट ठंडा करके फिर इसको थोरा स्थोरा डालके फाड़ेंगे दूद का टेंपरेटर नॉर्मल हो गया है दो चमच भीनिगर चार चमच पानी डालके मिक्स करके इस तरह से रख लिये थे अब यह थोरा थोरा भीनिगर और पानी दूद के अंदर डालते जाएंगे और कर्ची से ऐसे चलाते जाएंगे इस तरह से एक ही बार सारा नहीं डाल देना है थुरा थुरा करके डाल के इसको अच्छे से छेना फार लेना है दूद को दूर भटना शुरू हो गया है यह देखिए दूर भटना शुरू हो गया है बाकी का जो बचा भिनीगर पानी है थुरा थुरा डाल के इस तरह से चलाते जाएंगे यह दूद हमारा अच्छे से फट गया है यह देखिए इसका पानी अलग हो गया है और छेना अलग हो गया यह देखिए यह देखिए पानी एकदम अलग हो गया है और ये छेना अलग हो गया है अब इसको एक pot के उपर बड़ा सा ये छनी है छनी डालके इसके उपर एक cotton का कपड़ा लगा देंगे इसको छान लेंगे तो पानी छेना अलग हो गया है ये पानी को या तो आप चपाती के लिए लगाओगे आटा तो लगा सकते हो तो काफी अच्छा नरम और टेस्टी बनके तयार होगा चपाती या फिर इसको ठंडा करके किसी बोटल में भरके रख लीजिए दो तीन दिन मे अगर आपको छेना बनाना है छेना फारना तो यह पानी यूज कर सकते है या फिर इस कड़ी बनाने में भी स्का यूज कर सकते हो त्सक्ति नdessus ठोटने के लिए विनीगर पाड़ें दूध इसमें खटम अगया बदम मिनीगर का इसको तिन चार बार सापानी से अच्छे स दो लेंगे इस तरह से अ कि इस तरह से दोने से बीनिगर का सारा खटापन निकल जाएगा इसमें जार वर अच्छे पानी से वास करके सारा पानी निकाल दिये हैं थोरा बहुत पानी इसके अंदर भी बचा हुआ है इसको नल के पास या कहीं किसी रोड में ऐसे बांद के यह इगांठ लगा के इसको टांग दीजिए 15-20 मिनाट के लिए यह सारा एक्स्टर पानी जितना होगा सब निकल जाएगा फिर निकाल के इस बुल्ला बनाना शुरू करेंगे यह छेना अमारा तयार हो गया राजभोग बनाने के लिए अब इसको इस तरह से हाथ से तोरके red food color डाल रही हूँ है, yellow color का भी बना सकते हैं,и अप red color का भी बना सकते हैं आज में red color से बनाओँगी इसमें थ häufड़ा सी 2-3 पिंचेस जितना food color डाल crimini Grass Bolot तक अच्छे से हथेली से 5-7 मीनर तक खुब अच्छे से मसलेंगे मसलते मसलते इसको चिकना बना लेंगे अब चलते हैं रसगुला उबालने के लिए सुगर सिरफ बनाने के लिए सबसे पहले कराही में यह एक कटोड़ी यानि की वजन में यह तीन सग्राम चीनी है और डाल देंगे तीन सग्राम चीनी है इसमें 1.5 लिटर जितना पानी डालेंगे चीनी और पानी अच्छे से मैल्ट हो जाएगा पानी अच्छे से उबाल आना शुरू हो जाएगा फिर यह छेना जो मैस करके रखी हूँ उसका बॉल बना बनाके डालते जाएंगे इसका एक लंबा डू बनालेंगे इस तरह से साइज साहे अपने हिसाव से आप बना सकते हो थुरा छोटा भी बना सकते हो अज थोडा मैं बरा बरा ही बना रही हूँ इस तरह से हाथ पर उठा उठा के गोल बॉल जैसी बना लेंगे ये हलके हाथ से इसको अच्छे से चिकना करके गोल बॉल जैसी बना लेना है सारे लोईयों के इसी तरह से गोल करके इस तरह से रसगुला काकार दे देंगे ये राजभोग में कलर आने के लिए तू-पिंचेस के फूड कलर छेना में डाली थी तू-पिंचेस यह सुगर सिरप में डाल कि दोंगी इसको अच्छे सी मिला देंगे चीनी और पानी अच्छे से म्ल्ट हो गया है यह देखिए इस तरह से और इसमें अच्छे से उबाल आने देते हैं तब तक छेना का बॉल बना के त्यार प्यूलनी के लिए्यार कर लेता है've ye do li 지나 फंद्रा रस्गुला बना प्यार की है सुगर शिरुफ रसगुला उबालने के लिए त्यार्ण हो गया है अब एक एक कर्केश में रस गुला ढालते जाएंगे यृच्प हाई रहने तो दोस्तों पांच मिन तक एसे खुला में ही उबालेंगे इसके बद धक के को में दस दस मिनट करके 30 मिनाट और पांच मिनट हो गया है अब इसको धक कि दस मिनट के लिए पकाएंगे दस मिनट हो गया है कराही के लिए ढ़िटा कर देखते हैं रसगुला का क्या हाला है यह देखिए यह देखिए डवल से भी वरा लग रहा है ना वाव कितना सुंदर बना रहा है देखिए यह हमें लग रहा है था सब पानी कम हो रहा है साइड स गरम पानी डाल देंगे एक तरफ से इस तरह से फिर ढख के इसको बीच में ऐसे से चला देंगे किनारे वालों को सबको बीच में ले आएंगे ताकि एक तरह से एक जिसार चारो तरफ से अच्छे से पक जाए फिर ढख के इसको 10 मिनट तक फिर पकाएंगे यह 10 मिनट हो गया है यह कराई कली ढड़ाक देखते हैं रसगुला का क्या हाल है वाव यह देखिए दोस्तों यह कितना सुंदर रसगुला हमारा फूल के तयार हुआ है यह देखिए यह चासनी थोरा गारहा लग रहा है परपस से दो कर्चल गरम पानी साइड से डाल देंगे तो यह कितना लगा है ताइम इसमें पांच मिनट खुले में पकाई थी दस मिनट एक बार दस मिनट एक बार तो टोटल हो गया 35 मिनट 10 मिनट के लिए इसको फिर कराही कली लगा के फिर पकाऊंगे अब जाके मेरा यह राज देखिए बाव कितना सुन्दर अमरब बनके तयार हुआ है यह देखिए इसको उबालने में हमें टोटली 35 मिनट लगा है पांच मिनट खुले में पकाई हूं 10-10 मिनट धक धक के धक देने से क्या होता है इसमें ज्ञाग उपर तक आता है इसी ज्ञाग में हमें रस्गु बना के डाली थी वीडियो उसमें भी एक ट्रीक बताई थी साथ आप लोगों को पता होगा कि नहीं होगा यह दोस्तों यह एक बावल में पानी और पानी के अंदर 10-15 आइस क्यूब निकालके रख दिये हैं और एक-एक करके रस्गुला कराही में से निकालके इसी पानी म तो कुछ दिर और हमें पकाना पड़ता है इसको यह आइस पानी में डाल दिये हैं इससे क्या होता है दोस्तों जैसा हमरा सीज है वाऌमें आज हैउरी डता के पर्करार रहता है अलग सब्सक्क्रणारा कि नहीं करेंगे इसक लिए अलग से सुगर सिरफ बना के त्यार कर रहा है जिसमें कि 200 ग्राम चीनी और एक कटोड़ी पानी डालके थोड़ा मीठा सुगर सिरफ बना के इस तरह से बना के त्यार कर लिए हैं यह सुगर सिरफ बन गया है अब गैस का फ्लेम ओफ कर देंगे इसमें 3-4 इलैंची छोटी इ के अंदर डाल देंगे जब यह हमारा शुगर शिरफ खंडा होगा फिर आशी फाले पानी में से रस गुला एके करकर निकाल के फिर या सुगर शिरफ में डाल देंगे दुस्तों फाइनली सुगर्षी रफ बनके त्यार हो गया है जिसमें अभी हम यह राजभोग को साथ बनाईएगा राजभोग यह रस्गुला कोई भी मिठाई तो 100% गारंटी के साथ बता रही हूं कि कभी फेल नहीं होगा यह ना रस्गुला फटेगा ना टाइट होगा एकदम इसपांजी जालीदार असौप बनके त्यार होगा यह देखिए इधर अब एक-एक करके रस्गुला यह आइस वाले पानी में से निकालके इस तरह से पानी दवा देंगे यह देखिए कितना अराम से इस में से पानी निकल जा रहा है और साइज फिर ऐसे काईशा ही हो जाएगा सुगर सिरप में एक-एक करके डाल देंगे इस तरह से एक-एक करके साड़े रस्गुले यह सुगर सिरप में डाल दिये हैं अब इसको तीन से चार घंटा यह सुगर सिरप में एफजर्ब होने के लिए छोड़ देंगे फिर जाके सर्व करेंगे यह दोस्तो राजभोग बनके तयार हो गया है जिस ट्रिक के साथ मैं बनाई हूँ आप लग भी ट्राइ कीजिए बिलकुर निराशन नहीं होगा दोस्तों एकदम एस्पांजी जालीदार और सौप्ट राजभोग बनके तयार होगा यह देखिए मैं दिखाती हूँ एकको देखिए देखिए यह कितना जालीदार यह देखिए अंदर तक जाली बना है इसमें कितना सौप्ट बनके तयार हुआ है तो आप लोग भी बनाईए ट्राइ कीजिए दिवाली एस्पेशल राजभोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं दोस्तों सब् लीटर दूज से सिर्फ छेना से ही यह चीनी से बना है राजभोग अंदाजा लगए कि कितना पैसा इसमें लगा होगा यहीं राजभोग अगर हम मार्केट से खड़िद किलाते हैं तो जान लिजिए कि इसका फोर फिप्टी से कम नहीं लगेगा तो क्यों ना हम घर में ही बनाए मिठाई दिवाली यह स्पेशल जब इतना अच्छा बनाने आहीं रहा है तो फिर मार्केट से लाने का क्या मतलब मिलावट वला लाने से अच्छा है कि घर में ही बनाओ कम पैसा में भी बन के त्यार हो जाएगा और टेस्टी भी उतना ही बनेगा स्वास्त के लिए भी लावकारक होगा तो प्लीज बनाईए ट्राइ कीजिए बीडियों के दोस्तों ज़्याद सेयर कीजिए तब तक के लिए धन्यवाद